आपके साथ जुड़ गया हूं एक नए सेशन में तो गुड़ आप्टरनोन सभी को मेरा प्यार नमस्कार कैसे हैं आप सबी लोग उमीद करता सब बढ़िया हूंगे आपके यहां तो नेट नहीं चल ना है चलो तो बात में देख लेना रिकॉर्डट फैसिलिटी अविलेबल है चले तो स्टार्ट करते हैं कल हमारे एक ओडिंग तो चला था डारेक्शन डारेक्शन चल रहा था ना या कल और रहेंगे क्या चल रहा था कर डारेक्शन चल रहा था ना last time डारेक्शन में कोश्ण करा दिया था अना 135 दिग्री जो राइट टन करता वह वाला हो गया यह बता वले अधिफो है खुंगäg गोर में कि अधिवर्स में वाला हो तो की अधश्य दियां कि आखरी जाके बताता थाएं किस समय आप यहाँ पार है आरइ आखरी पहें बताता है कि समय आप यहां करने काहरें कर लेते निए है अर चैनल फॉर्ट से है जली पच्टा लेते हैं कि और मज़ेंगी बात क्या है कि श हैडव एग्जाम में पता नहीं ही रहा है यॉसके बात आप से बहुता है मौर्णिंग का नाम लेगा शैडो में परच्छाई बनेगी उसके ओपोजट ने कि अगर मॉर्निंग का समय है संट का से निकलता है इस डारेक्षिन से तो परचाई बनती है वेस्ट में कि याद लगी शेडो में क्या करते हैं हम जहां पर सूरज होगा उसके आपोसित डारेक्षिन में परचाई बनेगी ठीग है अब यहां पर एक कंसेप्ट है मैंने इसको असान करने के लिए इतना इसली मैंने इसको फ्रेम्ट ही है देखिए वो कहेगा इन मॉर्निंग शेडो आफ अमित देखना हमने कितना सान में है इसको तो वार्ड्स हेज राइट सुवह के समय अमित की परचही उसके दाईए और दिखाई दे रही है देन फाइय अवं तो बताएए ह dishonest टारेक्ष तो आप बताने का के किस्ट करें हमित कहां पर देख रहां इस समinea तो दिखिए मैं इतना रायत ने बिलाता क्या करना है परच्छाई उसके दाईयों और दिखाई देए दें फाइंड आउट तो बताईए तो इन विच डारेक्षण आम इस फेसिंग नाव्ट टेश डारेक्षण अमिट इस फेसिंग नाउ, तो आप बताने के करें, अमिट कहाँ पर देख रहा है इस समय तो देखिए मेतना राय टे नहीं फिलाता क्या करना है आपको धेहान दिनाइ Gerade रखाये Morning दे रखाये तो जब कभी भी Morning दे रखाओ और शेडू दे रखाओonder तो हमारा concept क्या है वेस्ट लगाओ पूर नमबर पाओ और समझना है यह तो पाओ बाजी खाओ ठीक है शेडो हटाओ वेस्ट लगाओ सब्सक्राइब तो हमारे लिए कोशन क्या बन गया हमारे लिए क्या बन गया वेस्ट अमित के राइट में है वेस्ट अमित के राइट में है पूरी दुनिया में अगर वेस्ट डारेक्शन राइट में है तो राइट किते डिगरी का होता है यह और बता दीजे राइट किते डिगरी का होगा 90 डिगरी का तो आप मुझे यह बताएं वेस्ट अगर राइट में जाना है 90 डिगरी तो कहा पर पहुंचें साउथ में खड़े हो जाएं राइट टर्ण करें आ जाएगा वेश्ट तो अमित कहां देख रहे हैं साउथ हो जाएगा शेडव हटाओ वेश्ट लगाओ पूरे नमबर पाओ सब्सक्राइब सिंपल को थोड़ा और अच्छे लेवल का बनाते हैं यहां तर समझ में सबको एक नएक मिल जाता है जो कहता है सर एक बार रिक्वीट करी दो अरे वह यह शेडव हटा के वेश्ट लगा तो आंसर जेगा तीन लोग मिले पूरी क्लास में तीन लोग मिले जुनों निका सर एक बार तो हो जाए देखो भाई तुम जो भी हो धार से सुन लिया करो क्योंकि इतना खराब कोश्चन अपनी हैबिट बदल दो तो क्योंकि अगर तुम से दो पिलस दो चार है तो भी तुम अरुन सर से अपनी आदते बदलो लवीना और वो दो दीन चार जो और है अपनी आदते बदलिए आप इतने खराब नहीं है जितना अपने अपने आपको खुद बना रख्था है इतने खराब आप है नहीं जितना आपने अपने आपको बना रखा है मेरा डाटना ज़रूरी है कोकि कुश्चन में कुछ स्थाई नहीं अपनी आते बदलिए ठीक है हुकुम देव आप पढ़ाई की जगा कुछ और काम कर लो ना इतनी भी हिंदी तुमें नहीं आती तो कोई और काम कर लो जुरूरी तुड़ी नहीं सारे बैंक में जाएंगे कि वहां किसी ने तुम्हें अप्लीकेशन अंग्रेजी में लिगती तो क्या कहोगे उससे कि हिंदी में लिखके लाओ नहीं और क्या ऐसी कहना तो नो अब तो तुम्हें नहीं का हिंदी में नहीं तो कि तुम्हें पता है कि नो पता चल जाएगा सबको आना चाहिए नो अगर कोई पढ़ा रहा है तो हिंदी में कहते ना नहीं ऐसे कौनसी इंग्लिश लिखी विए जिसमें तुम्हें यह कहना पढ़ गया एक बार बता दो मॉर्निंग का मतलब नहीं पता शेड़ों का नहीं पता या अमित को हिंदी में लिखूं बताओ क्या लिखूं लास को इंटर्टेइन्मेंट करवा रहे अपने आपसे बताओ अमित को हिंदी में लिखूं ऐसे मत किया अगर वेफ कूपी एक बार और वैसे मैं हिंदी बोल दिया था सुबह के समय जो परचाई है अमित के डाई और है तो बताईए उसका फेस किदर है मुझ किदर है मुख किदर है तो बस आपकी लिख है मॉर्निंग लिखा हो को हटा दो वेस्ट लगा तो आपके लिए कितना इजी बन गया कि वेस्ट अमित के राइट साइड है तो भाई साब आपने दो दिन डारेक्शन पड़ी राइट लेफ्ट खेला वेस्ट अगर राइट में है तो यहीं से तो राइट में आएगी क्योंकि राइट तो 90 कभी कभी मों कहेगा ए और भी इस वाकिंग टूबर्स इच अधर आपको लोगा बतानी क्या कह दिया कभी कभी कहेगा वो ए और भी वर स्टेंडिंग बैक टू इच अधर एक दूसरे की दरफ पीट करके ख़ले हैं कि जो आपको भी ट्रिक सिखाई यह यह चाहिए ऐसे हो या ऐसे हो आप देखना मत आप ध्यानी मत देना आपको अभी तक कुशन मिला ही नहीं है बढ़े यह कैसे भी खड़े हो तुम्हें कोई मतलब ही नहीं बाड़ में जाए आमें तो अपना अंसर से मतलब है तो मैं ध तुम्हारा कुश्चन अभी स्टार्ट नहीं हुआ ठीक चलो आगे बढ़ते हैं तो देखिए तरीका क्या है यह कैसे भी हो हमें कोई मतलब नहीं इसके बाद कह रहा है इसने तो अपने आपको फसानी के लिए ऐसे कहा देखो भी मत अगर एक का फेस मिल गया तो बी उसके अपोजट होगा अगर बी का मिल गया तो ए उसके अपोजट होगा यह तो बस आये चाहे वो एक दूसरे की तरफ आए या एक दूसरे की तरफ पीट करके खड़े हो जाए अगर एक का फेस मिल गया तो दूसरे का मिल जाएगा दूस यहाल यह哎ay morning का कुष्छ है in morning नो लिखांऊ न जए फहले इन मरनिंग इन बسمक आप मुजह बताए भी के left में है क्या west अगर west direction left में यह बता ओं बी गदर देख रहा होगा। अगर west left में तो थी किदर देख रहा होगा नॉर्थ में बास साह Γर तो एक आधिक रहा होगा साउथ में बात कता हूं हमें कोई मतलब ही नहीं वो पीट करके खड़े हो एक तूसरे की तरफ चल रहे हो जैसे मनों वैसे रहने दोने हमें कोई उनसे लिना दिना नहीं क्लियर है कि सब्सक्राइब अगले वाले में आजाओ अब अगले वाले में आओ बैटरीन बड़े तरीका है अपने हमने ट्रेकी ती जबर्दस लगा लिए हमें कोई मतलब ही नहीं कहीं पर में रहे हैं कैसे भी रहे हमें उनसे कोई लेना दिना ही नहीं है बड़े हां होगी आसान सेम कुश्चिन ए और भी वर स्टेंडिंग बैक टू इचेदर रहने दो हमें कोई मतला भी नहीं है एड़ टाइम शेडव बीस तो वार्ट इस लेफ बई शेडव हटाओ बैस लगाओ शेडव बी के लेफ्ट में तो बी नौर्थ ए साउथ हमें कोई मतला भी नहीं है हम जाता टेंशन नहीं पाल लेंगे कि तुम पीट करके खड़े हो तुम एक दूछे की तरफ देख रहे हो जैसा मन तुम्हें वैसे खड़े रहा हमें तुमसे को मतला भी नहीं हुआ शेडव अटाओ वैस्ट लगाओ शेडव अटाओ वैस्ट लगाओ आओ इस काम को इवनिंग में कर लेते हैं अब आप मुझे बताएं इवनिंग में संसेट किदर होता है वैस्ट में तो परचाई कहां बनेगी तो हमारा क्या गाना हो गया शेडव हटाओ इस्ट लगाओ सैट शेडव हटाओ इस्ट लगाओ और पूरे नंबर बाओ अभी संध्या ने कहा कि क्लास तो ब्लड लेट किये बात बिल्कुल आपके सही है पर अगर आप पिछली क्लास में आती तो यह समझ जाती कि सर अभी तुम्हारे पुराने पापों को दूर कर रहे हैं यह तुम्हारे पुराने पाप हैं जिसको मैं दूर करता घुम रहा हूं और सुनी एक चीज़ और मुझे इस इंडस्ट्री में हो गए हैं नौ-दस साल तो माना अगर कोई बिचारा नया टीचर होता तो यही पढ़ा रहा होता क्योंकि मजबूरी पढ़ाती उपर बिलड रिलेशनल खाए है लेकिन कमपनी को पता है कि कुणी सार वहां बैठें तो जो सब्सक्रा बढ़ांतीक हो ठीक है कि यह कंपनी को पता है जो आदमी वहां बैठा है ना वह बहुत बहुत रेस्पॉंसिबल है को बिचारा नहीं होता तो उसको तो पढ़ाना पड़ता कि इस लगाओ यह केवल आपके लिए और मैं जल्दी भी नहीं भाता है क्या पंद्राइब फालतू देदूंगा कल देद यहां पढ़ें यहां टाइम देखके नहीं पढ़ा या ता जी दो गंटे चार गंटे खतम ही करना है नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं है शेड़ो अटाव इस लगाओ आपके रहे इन मॉर्णिंग संध्या की संध्या संध्या में संध्या की पडचाई शंध्याme शामःत होता है इन मॉर्निंग मॉर्णिंग में इन चल रहा है इन इवनेंग इन इवनेंग शेड़ो अफंसध्या is towards her right find out face of sandhya बताइए संधय के तर देख रही है face of sandhya shadow हटाओ east लगाओ shadow हटाया east लगाया east संधया के राइट में है तो पूरी दुनिया में east अगर राइट में है तो वो नौर्थ ही देख रही होगी काम खतम पैसा आजम job watch करो ठीक है सई आगे चले प्रेक्टिस कहां से करनी है इस टॉपिक की सर इशा इशा कल किलास में आई थी इन बच्चों का बतानी क्या करना है हम तो मैं तो परेशान होगे नहीं कि इस बस्के हो कितने घर्व के साथ करें प्रेक्टिस कर वाकर वाकोव क्लास मत करतों व्थे क्लास्टों करनी तुम सीथा प्रैक्टिस करो ना आला क्लास में कर क्या लही ओ यह जाए ला uy Azure कुछ कर लिये कि उसके बाद भी अगर मैं तुम्से प्रेक्टिस कर वा रहा हूं तो लाला थे इस alguns सब्सक्राइब कर लो और उसके बाद क्या कर लो गर्व के साथ बोला था प्राउड के साथ कि ये तीन कोश्चन कराएं जाए ये 2016 से 21 तक के कोई भी कोशन उठाई है इसका मलब आप यहां से प्रेक्टिस करो पेपर उठाओ गूगल से डाउनलोड करो कि 2021 की डिरेक्शन 2020 की डिरेक्शन चेक करो चेक करना चाहिए और फिर भी ज्यादा प्रेक्टिस कमने तो डेली यार 8 बजी 40 कोशन बढ़ाता हूं अब और कितनी प्रेक्टिस करने हैं कि सुबद उपर शाम रात इंगल रीजनिंग पढ़नी है इतने बढ़िया बढ़ाने के बाद भी कि डेली तो होती है कि चलो कि चलो कि आगी बढ़ते हैं तो अब यह हो जाएगा शेडो आफ्टनून में कोई शेडो नहीं बनती तो आप्टनून में नॉर्मल कोशन सॉल्फ होगा इसलिए कभी वैसे तो यही वाला नहीं आ आ रहा आ आ अपन वाला तभा एगा फिर भी आफ्टनून में आएगा नॉर्मल कोशन सॉल्व करना अब हम चलते हैं खूनी रिष्टों की दरफ ब्लड रिलेशन की दरफ कि सई ब्लड रिलेशन खूनी रिष्टे इसमें अगर हम बात करें तो सबसे पहले यह बहुत सारे नए नाम इंट्रोड्यूस होंगे जो आपके दिमाग में भी आगे सर इसको क्या कहते हैं उसको क्या कहते हैं ऐसे होगा तब क्या कहें लिए तो यह मैं अपने आप बता दूँगा आप बीच में डिस्टरब नहीं क तो यह तो यह आपकी सिस्टर तो सिस्टर ही रहेगी आप मेल हो या फीमेल सिस्टर तो सिस्टर ही यह यह आपके भाई है आप मेल हो तो भी भाई को भाई बोलोगे आप फीमेल हो तो भी भाई को भाई बोलोगे आपके फादर तो आपके अकेले की नहीं होगे इनके भी होगे इनके भी होगे आपकी मदर तो आपके अकेले की नहीं होगी इनकी में मदर होगी जो जनरेशन आपके पहले आई है तो वो आपसे पहले जो जनरेशन आपके बाद में यह वो आपके बाद में सहे पहले वाली जनरेशन पहले उसके पहले वाली और पहले आपके बाद वाली बाद में आपके बाद के बाद वाली और बाद मे तो ये रिष्टे तो हो गए जो आपके by birth आपको मिले थे मैंने क्या किया है, circle बनाया है female के लिए square बनाया है male के लिए ये single line same generation को denote कर रही है और ये arrow के साथ आएगी तो married couple को तिक, अब ये रिष्टे तो आपके घर वाले हैं जो घर से ही आपको मिले थे एक आपने शादी कर ली, शादी अगर आपने, आप male है तो जिस से भी करिये, मतलब अगर आप male है तो sorry wife से करियोगी मतलब female से करियोगी, और अगर आप husband, आप female है तो husband से करियोगी, ये ज़रूरी आजब ना, जब question करने का मन हो, तो आपका मन चाहिए कुछ भी हो, लेकिन फिर भी female है, तो male से इशादी होगी, male है तो female से, ठीक है, तभी pair माना जाएगा, से, मैंने इसलिक clear भी कर दिया है, कि आपका मन कुछ भी हो, लेकिन इसमें नहीं माना जाएगा, इसमें हम pair, male, female को इखांट करते हैं, ठीक आगे बढ़ें, उल्टा बना दिया वोक्स, तुम तो ध्यान लगो, यह उल्टा हो या सीधा हो, तुमें उल्टा नहीं होना है, कि कि तुमें ध्यान लगना है, question की concept पर male है तो female female तुमें, तुमें उल्टा काम नहीं करना, बस यह यह आदर न, ठीक है, चल, यह मैंने कु आप मेल हैं तो आपकी शादी होई आपकी वाइफ हो गई है ना अब जैसे आपके ममी बापा है इनके भी ममी बापा है आपकी शिस्टर को आपकी तरह सिस्टर ही बोलेंगी और इंग्लिश इतनी इजी क्यों है कि फिर अगराफ इस ब्लेड रॉलेशन के सेंसमें बात करें आंप पापा भी पापाम की रही ममई नहीं है भाए भी भाई रहा बेहन भी बेहन ही रही हा क्या अब आप से कह रों है तो आप फादर ही बदाना यह तो अब इस पचे यह कौन न तो दूसरी साइड से है, कानूनी रूप से, इन लो लगा देना साथ में, इनका ब्रदर आपका भी ब्रदर, लेकिन कैसे, कानूनी रूप से, इन लो, इनकी सिस्टर आपकी भी सिस्टर कैसे, कानूनी रूप से, सिस्टर इन लो, इनके फादर आपके भी फादर, कानूनी रूप से इन लॉप इनकी मदर आपकी मदर मदर इन लॉप कानूनी रूप से, अच्छा ये वह वालता आज समझ में हाई इनलाओ के ड्रामा है, ठीक है, कि तुम मानो या नहीं मानो जबनदस्ति मन वालेंगे कानूनी रूप से, तुम मानो या ना मानो मानना पड़ेगा चल आगे बड़े तो आप तो कोई कलेश नहीं आएगा वो कौन है वो कौन है चल अब देखिए अब होगा क्या आपकी शादिवी आपके बच्चे वे यह आपकी डॉर्टर यह आपके सन तो यह तो दोनों के लिए इस डॉर्टर सन है तो यह इनलो इनलो तो हैं यह तो आपके खुद के हैं यह तो नॉर्मल आप सुनो इस बच्चे के लिए दो चीज़ है जो रिष्टे मम्मी की तरफ से हुंगे यह पापा की तरफ से मकमी तो मममी है मैर नल generation जो रिष्थे पापा की तरफ से हुँगे पापा पैसे लो कितना आसान इसमें देखने सुनो कि यह कौन आंटी यह कौन अंकल ये कौन है आंटी ये भी अंकल बस ये आंटी कौन सी है मम्मी की साइड वाली ये अंकल कौन से मम्मी की साइड वाले ये अंकल ये आंटी कौन सी पापा की साइड ये अंकल कौन से पापा की साइड ये ये ग्रेंड फादर ये ग्रेंड फादर ये ग्रेंड मदर ये ग याद रहेगा पापा पी से स्टार्ट हो रहे है तो पैटरनल मम्मी एम से स्टार्ट हो रही है तो मैटरनल रट्टा भी लगा सकते हो मम्मी एम मैटरनल पापा पी पैटरनल वाव ठीक है ऐसे रट भी सकते हो पैटर्नल मतलब पैत्रिक ज्यादा हिंदी बोलूँगा तो मेरे कोई दिक्केत अजीए पैटर्नल मतलब होता है पैत्रिक पापा की द्रव से मैटर्नल मैट्रिक मम्मी की द्रव से ठीके चेले आगे बने अब सुनो, जिस तरीके से आपकी शादी हुई, ऐसे ही आपकी सिस्टर की भी होगी, आपके ब्रदर की भी शादी होगी, तो मैं यहाँ थोड़ा गैप कर रहा हूँ, चलो यहीं बना लेता हूँ, आपके भाई की शादी हुई, यह इनकी वाइफ आ गई, इनके बच्चे आ समझ जाना, इनके बच्चे हुए, तो जो आपके लिए कौन है, मतलब यह आप है, यह कौन है, नीज और नेफ्यू, मेल होगा, तो नेफ्यू, चाहिए हो, चाहिए वाला हो, मेल होगा तो नेफ्यू, और फीमेल होगी तो नीज, से, मेल होगा तो नेफ्यू, चाहिए आपकी सिस्टर के बच्चे हो आपके ब्रदर के बच्चे हो नैफ्यू नीज नैफ्यू नीज कलेश कटम में ठीक है चले आगे ऐसे मौसा मामा मामी ताउ टाई चाचा चाची उर्वासि पलवासी अरवासन पलवासन सब आंटी अंकल हजबेंड की बुवा कौन होंगी हमें न यह थो बटाब गखा पाएंगी क्या मागा लवादी है ए आजकल अंब्य केलवाते नहीं थर से और वह थो देटाब्ड़ बखाएंगे क्या कहलवाती देखो इंडिया में रहे के पड़े लिखे होने के बावजूद अगर अनपड़ों वाली हरकते करोगे तो तुमारे में और जो रिक्ष्या चला रहा है उसमें फर्क ही क्या है वो रिक्ष्य वाला भी बता देगा तुम्हें जो आप बात पूछ रही है या पूछ रहे है जो रिक्ष्या चला रहा होगा वो भी बता देगा तो आप मुर्ख ता पूड काम ना करें कि स्टार्ट करें आज का खेला उसमें सबसे पहले जिसे कोशन आया W is father of Y but Y is not daughter of W. देन फाइंड आउट बताईए हाव इस डबलू रिलेटेड टू वाई मैं हिंदी में पढ़ देता हूँ एक बार वर्ना बिकार में कलेश मचाएंगे पहला option mother, दूसरा father, तीसरा son, चौथा बता नहीं सकते, पाचवा कोई और option सुनो, डबलू पापा जी है वाई के लेकिन वाई उनकी लड़की नहीं है, तो बताईए डबलू वाई का क्या लगता है, हिंदी में बता दिया, इंग्लिश में लिखा हुआ है, बताईए ओग जाँ, विदी मुझे तना साया या, इंदी मुझे तना साया या, इंदी तना साया या 59 परसेंट का ठीक है, देखिए, डबलू वाई इस फादर वाई, डबलू पापा है वाई के, डबलू क्या लगता है वाई का आप पढ़ना शुरू करिए, बुवा, हस्बेंड की बुवा क्या लगती है, या वाईफ की बुवा क्या लगती है, ये तो बाद की बात है, पहले पढ़ना आना चाहिए आया समझ अब तो पढ़ना ही नहीं आता, एक तालिस परसेंट को जो आंसर तो कुश्चन में छिपाधा से ये हाव इस डबलू रिलेटिट टू आई, डबलू इस फादर ओफ वाई से किसके बारे में जानना चाहरा है, डबलू के बारे में, डबलू इस फादर ओफ वाई हाँ हाँ है, अब इससे ये दिया क्यों है। यह बताने के लिए कि क्योश्चन किस साइट से आंसर करते हैं तो याद रखिका जिसका नाम पहले होगा, उसी के बारे débटाना है, डबलू का नाम पहले, 써 क्या ब compliant य कवसे का यह टो टो स्वाइ依ा धर बॉन यिलेटीटू दाब्ली सब्सक्राइध सब्सक्राइए कि क्ते कुेस्ट नमबर कर यह फोलू घए वन कूसेंट नमर वन घई कर अब ड्र यह अब जबर गने है पाँच परसंट ने का पता नहीं तुम्हारा कोई मान धर्म नहीं है क्या पता नहीं कर दिया तीन परसंट ने फिर वाद फादर कर दिया बहुत जबर्दस यह लोग तो मतलब कसम से हरे लड़का होगी अरे लड़की नहीं यह थी अगयोगी तो वाई इस सान ओफ डबलू सबको नौपनी चाहिए 1 परसेंट मदर वाले भी है चल आगे बढ़े चलिए देखे ये इसकी शादी इससे हुई ये इनके ससुराल वाले हैं सारे तो ये फादर इनलो ये मदर इनलो ये क्या होगी आंटी ही होंगी बस ठीके और ये ये भी आंटी ही होंगी चाहिए पापा की दरब से हो चाहिए मम्मी की दरब से इन के लिए आंटी हैं आंटी सहीए ठीक है इंगलिश में बहुत सिंपल है ज्यादा कलेश नहीं करवाते लोग मेल होता तो अंकल ही होते बस और कुछ नहीं आंटी अंकल आंटी अंकल बस कलेश कदम सब्सक्राइब यह ज्यादा कलेश नहीं मचवाते हैं सिंपल लगते हैं बहुत ब्लेड रिलेक्शन खूनी रिष्टे इदर गये हैं एक पीडियाफ ही निकालता हो जाए है झालता है जी रिष्टे इदर भर हुआ चलिए सबसे पहला और सबसे आसान कुश्चन ही रहा आपके स्विन पर इस पाउस आ गया इसमें नेया वर्ड बी एका या की इस पाउस है डाइग्राम बन जाए तो लाइक पटिक बस डाइग्राम ड्रॉ करना है और कुछ नहीं यह बोनस बोनस कोश्चन है बोनस यह काउंट में नहीं आएगा बस डाइग्राम ड्रॉ कीजिए कि बस बढकर बाईब आएग्राम ड्रॉ कीजिए झाल झाल जे देखैंजर है, फेमली में साथ मेंबर हैं किवल, डी क्राइड इस्सिर नोप्य दो इस्सिर ने हैं? Augs सिक्षाकी और किसके लिया आ यहें एड के लिए डी के लिए, डी दैल कॉर, इकलौती पुत्री है बीकी, दी लाती पुत्री है, इसे सिक्षाचार है तो यह कौन होगा C कौन होगा बताने का कश्ट करें यह अगर एक लौती पुत्री है तो यह कौन होगा Sun B is only daughter of B अगर यह कलौती डौतर है तो यह Sun हो जाएगा चलो B is spouse of A spouse का मतलब होता है अगर यह B male हुआ तो A female B female हुआ तो A male मतलब pair हो गया spouse मतलब husband wife pair को बोलते spouse couple ठीक है याद रहेगा spouse किसके लिए आता है pair के लिए couple के लिए male है तो female के लिए female है तो male के लिए हाँ जीवन साथी बस.com मतलब लगाना ठीक है brother-in-laws होता है या brothers in-law होता है वह होता है जो उन्होंने रखा है गड़ा मैं डॉनों में से वह होगा तो है ठीक है जो जो अनुरे रखा एना अगरे जी में वह होता है कि यहां अम रेजी नहीं सिखाई जारी ठीक है वरना English भी अगर मैं सिखाता न आपको तो आपको पूछने नहीं होता अगर मैं इंग्लिज बी इतना इंट्रेस्टिंग करके पड़ाता कि फिलिन द आप वो टेस्ट क्या होता है क्लोस क्लोस्तेस वह युद्टा इसमें सारे अप्चिन बड़े इक लोड़ होते हैं अ मैं वो भी इतना बढ़ी आसे पढ़ाता कि आप फिर कभी पूस्ते नहीं इंग्लेश में कभी फेल नहीं होते तो ठीक है ठीक चलो तो अभी जो अंग्रेजी पढ़ा रहे उससे पुछो कि ब्रदर इन-लाउस होता है या ब्रदर इन-लाउस ऐसे वाला होता है ठीक है है वह को चलो हमारे में जो ऑप्शन में वहीं कर लेना तो भी इस ग्रैंड मदर ओफ जे और के ठीक है तो भी ग्रैंड मदर जे और की ठीक तो जे और के यहाँ आंगे यहां आंगे जे और के जिनकी मम्मी एफ हैं जे और के की मम्मी एफ है अभी बतो मम्मी अगर एफ है तो इससे तो शादी शुदा होगी नहीं मम्मी अगर एफ हैं तो इसका मलबकर मम्मी की बात कर रहा है जे और के की मम्मी एफ हैं तो एफ की शादी इससे हुई होगी तभी जे और के आ सब्ख्राइं करने जितने बोलेगे उतने हीगना अब सुनों और चीज़ हमारे दिमागे में एक और ख्याल आ सकता है कि किक्या पता भी ग्रेंड मतर जे और हिखिए तो क्या पता निंक चाला थे दिमांग में तो मैंने इसलिए पहले वाले में के कर दिया था कि कि यहां पर मैरॉड कपल वही होंगे मेल तो फीमेल एक इस तो मुम्मी की शादी तो भी यह मैल से होगी न सबएक रहां पर यहीं बचा लोगे यह तो ग्रैंड मदर है पहुत है सभी है जे और के की ग्रेंड मदथ है तो यह ग्रेंड पाथ है अब अब कोश्चन आप से पोछ सकता बताईए आ सका फैमली में में मैंबर कितने हैं अब बता ये फिट में वी में कितनी हैं तो बता मत देना नहीं तो नंबर काट लेगा क्लियर है कि बता मत देना नंबर काट लेगा नहीं तो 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 क्या बता सकते हो क्या बता सकते हो अगर वो कहें यहां पर काउंट किया सकते हैं हाँ करना देखो एक्च्वल में इनको मेल में काउंट करेगे यह फीमेल में नहीं मालूम, तो मेल इससर में जो दिख रहे हुए ही मिनीमम मैल दो मीनिमम हो सकते तब देना बता देना कितने होसकते अधिक से दिक देखो एक और एक दो तो है जाओं हो गाई इन्होंदों को गए मेलि मालूम मिनिमिम मता के मेल नहीं बता देना कि फेमेल मता आतो नहीं मालूम मिनिम्माथ अब याद रहे सेट क्य है चाहल तो नेक्स्ट अब नेक्स्ट क्या है अब तो यह मैं काउंट नहीं करूँगा यह मैंने कराया नहीं है यह तो बस ऐसी ही लुभाव में दे दिया है कि मैं आपको पराओंगा 1 कुछ इन इन थे तो एक है वही वाला मेरा काम क्या है सुनो as a teacher मैंने इतने साल पढ़ा लिए तो मेरा फाइदा क्या है इन चार कोश्चन करने के बाद बच्चे के पास मैं तो कर लिए एक्जाम हो जाए और वो एक्जाम में फेल भी हो जाए कोई फरक नहीं पढ़ता फरक किस चीज़ का पढ़ता है आपने चार कोश्चन कराए क्या उन चार कोश्चन से वो तो नहीं कर पाए उसकी प्रॉब्लम है क्या उस चार कोश्चन से 2016 से 2021 के जो एक्जाम में आये है एस्टी वगेरा में नहीं जो कोई एस्टी कंपनी मना रही है उनमें नहीं जो एक्जाम में प्री लेवल का पेपर आया है क्य या उसके सारे question कर पा रहे हैं, ये मेरा task है, क्या जो 2021 में आपÉपर होंगे, उसमें question कर पाएंगे, ये मेरा task है, एक बच्चा नहीं, majority, सही बात हैं,fps तो आप केवल यही चार question की practice करके जाए, जिम्मेधारी मैं लेता हूँ, पर इसमें conceptual त्यारी हो आपके इन ही चार को दुबारा पढ़ लेना इसके अलावा अगर पढ़ने का मनो तो आठ प्यम प्रैक्टिस बहुत इस से अधर क्या चाहिए कोई बुक नहीं कोई कुई नहीं मैं नहीं लगा था कुई आज कुई लगाओ कल बंडे लगाओ ये लग पाते रहोगे तो पढ़ोगे आप सेलेक्शन कब लोगे अगर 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 तो ये लीजिए पहला कुश्चिंड पहला ही दस मेंबर का कि जिए करें कि जिए टाओ झाल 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 कर लिया क्या झाल सब नहीं मना लिया चार परसेंट देख लो भी है जो बच्चे का अभी दस मेंबर है डी डॉटर है डी डॉटर है बी की बी हूँ आते परोसी के लिए बी वाइफ ए एफ की अगर भईया बी वाइफ है तो यह हस्बेंड होगा एफ भाई है एका ठीक है एफ फादर है एच के यह पापा है एच के एच भाई है आई का आई सन है जे का वह आई सन है जे का अगर यह मेल था तो यह फीमेली होगी यह बताओ यह जे एक पाद सुनो आई यह भी सुनो तुम्हें पता दा कब आप आप ही नहों है एच का गया है एस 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 फादर आफ एच तो यह पापा है एच के ठीक है एच भाई है आई का अगर एच भाई है आई का तो इसके पापा का पता लग गया यह हुए इसके पापा भी और लिखा है आई जो सन है जे का अगर आई जे का सन है तो यह भी जे का ही सन होगा तो यह अगर पापा है तो यह इनकी मम्मी हो जाएंगी सर्य है भीया ठीक है आई इस सण ओफ जे तो इसकी मम्मी का पतल लग गया तो यह हो गए वह यह और जे क्या कपल हो गए ह और आई के बच्चे हों गया दोनों जी सन है सी का सी वाइफ और डी ब्रदद देखो डी के भाई की वाईफ जी एज सन ऑफ सीug कि सी वाइफ है डी के भाई के डी के भाई की वाईफ सी जी उनका सन एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस बस ए से लेकर जे तक तो ए बी सी डी नहीं हो आई ये ये आजाएगा नमस्ते हो जाएगा कि यही डागरम बनाये आपने तो एक बाद बता दीजे यही आज की कथा यहीं तक समाप करते हैं कल इससे आगे कल चलिए कुछ लोड नहीं लिना घर जाना अराम से चिलो के वापिस आया चिलो के जैसे जाओ वैसी आजाना कोई इंगली रीजनिंग जाता नहीं पड़नी बाकी सब्सक्राइब पड़ो कि यह मैं समाल लूगा अपने जब भी पड़ोगे कावाडाई करोगे ठीक है जैसे जाओ वैसी आजाना मैं अपने अपसे मल लोगा है बाए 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 चलिए